तो हेलो दोस्तों वेलकम बैक टू मैं चैनल फ्रेंज तो आज हम आपके शार्श चेयर करने वाले हैं इस तरीके का वायर का फ्लावर फ्रेंज यह फ्लावर बनाना बहुत ही इसी है और आप देख सकते हैं यह बहुत ही खुबसुरत लगता है इसे हम गुल दस्ता के कॉल करते हैं तो यह पर दोस्तों यह दिनिया पेराक सब्सक्राइब लुक्राण तो छुच्छी प्लावर बनाना के बाने स्टार्डेंज तो फ्लावर बनाने के लिए पहले इस तरीके से यह बशुंद को इस तरीके से हम फोल्ड करते हुए जाएंगे है रिंग की तरह कि इसे हम इस तरीके से पूल्ड करते हुए जाएंगे कि यह देखिए इसमें हमारी यह वाली हुए इस तरीके से जाती रहें इतना इसमें फोल्ड कर लिया है अब हम यहां पे यह देखिए वायर को हम इस तरीके से यह देखिए इस वायर को इस तरीके से हम इस तरीके से फोल्ड करके और इसको हम नीचे से यह देखिए देखिए नीचे से यहां से निकालेंगे उसके बाद इस लूप के अंदर हम वायर को इस तरीके से दालेंगे और फिर टाइट करेंगे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसे नीचे के साइड डालेंगे गिए दिखिए उसके बाद हम इस तरीके से यह देखिए दिखिए और फिर इसे इस तरीके से पोड करेंगे यह देखिए हम आपको यह देखिए इस तरकी से हम वायर को फोल्ड करेंगे आप इस तरकी से देख सकते हैं इधर हमारा सीधा साइड होगा और इधर हमारा उट्टा और फिर नीचे से वायर को लाएंगे और फिर इस लूप के अंदर देखिए इस लूप के अंदर इस तरीके से टाइट कर लेंगे इस तरीके से पूरे रिंग में हम बनाएंगे पूरा एकदम टाइट टाइट तो हम आपको बनाते हुए दिखाते हैं तो यह देखिए हमने पूरे राउंड शिप में इसे बना लिया है आप देख सकते हैं यह फ्लावर बहुत ही बुटुफुचा लगदा है अब यह जो हमारा नीचे थोड़ा सा बचा होगा हुआ रहा है इसे यहां पे इस तरीके से फोल्ड करक अजेश्ट कर देगे ऊ-जोल्ड के यह बार बनके रेडी होगाए तो इसी तरीके से यह देखर हमने यह लों कि बना आए है ब्लू किसकें पना अब अद एको और यह यहयुल्व गत बना बनेगा एंड यह फ्लावर बहुत ही खुबस्राइब करता है आप देख सकते हैं इसे हम गुल दस्ता में लगाएंगे तो नेक्स्ट वीडियो में हम गुल दस्ता भी अफ्लोड करेंगे तो फ्रेंड्स कैसा लगा हमारा वीडियो आप हमें लाइक करें जरूर बताएं अप कमेंट शेक्शन में बताना ना भूलें कि आपको यह वीडियो कैसा लगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तुब तक के लिए बाबाई